लवशकार मैं हूँ सूक्रदी इरोई चैटर जी और वोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है गर्मियों की मौसम में खुद को हाइडरेटेड रखना काफी जरूरी है गर्मियों में पसीना जादा आने से शरीर में पानी की कमी होती है जिससे heat stroke और लू लगने की परशानी का सामना भी करना पड़ता है आम्तौर पर आप हाइडरेटेड है या नहीं इसकी जानकारी सबसे अच्छे तरीके से यूरीन का कलर देख कर लगाया जा सकता है यूरीन का कलर डार्क होने का मतलब है कि आप डिहाइडरेटेड है वही यूरीन का कलर जितना हलका होता है उसका मतलब है कि आप हाइडरेटेड है आमतर पर यूरीन का कलर बिलकुल क्लियर होने पर माना जाता है कि आप पूरी तरह से हाइडरेटेड है लेकिन हाल ही में एक हेल्थ एक्सपर्ट ने इसे लेकर चेतावनी दी है एक्सपर्ट का मानना है कि यूरीन का कलर क्लियर होना सेहत के लिए काफी नुकसान दायक है यूरीन के कलर से इस पर्ष्ट पता नहीं चलता कि आप हाइडरेटेड हैं या नहीं Expert की माने तो यूरीन के कलर और हाइडरेशन के बीच एक लिंग है लेकिन ये पूरी तरह से गलग है एक स्वस्थ व्यक्ति में यूरीन का पीला कलर इस बात का संकेत होता है कि आपकी किड्ली सही तरीके से काम कर रही है वही अगर आपके urine का color बिलकुल साफ है तो इसका मतलब है कि आप जरूरत से जादा fluid का सेवन कर रहे हैं जिसकी आपके body को जरूरत नहीं है बता दिंगे urine का हलका पीला रंग perfect होता है बता दिंगे एक व्यक्ति के शरीर के सभी अंगों को सही से काम कर निकले रोजाना 6-8 ग्लास पानी पीने की जरुरत होती है वहीं कई बार दवाईयों के सेवन के चलते भी यूरीन का कलर डार्क हो जाता है साथी यूरीन में infection, kidney और bladder में stone, cancer और bladder syndrome होने पर यूरीन का कलर लाल और भूरा नजर आता है यूरीन का रंग अगर orange दिखे तो ये liver damage cure इशारा करता है वह यूरीन का पानी की तरह clear होना यानि की बिल्कुल साफ ये इशारा करता है कि आप जरुरत से ज़ादा पानी तो पी ही रहे हैं साथी आपकी kidney disease का भी ये संकेत है ऐसे में अगर लगातार एक हफ़ते तक आपको अपने यूरीन का कलर साफ यानि की clear नजर आए तो आपको डॉक्टर से तुरंत संपर्क करना चाहिए उमीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले